नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का Janta Darbar स्थगित, सरकारी पैसों को दूसरे काम में लगाने पर दर्ज होगा केस। बिहार माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा की सेकंड provisional answer key जारी। पीएम मोदी से Darbhanga AIIMS पर हुए तीखे सवाल। अक्षर पटेल और श्रेयस अय्यर की फिटनेस पर रोहित शर्मा ने दिया बड़ा अपडेट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का Janta Darbar स्थगित। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का Janta Darbar स्थगित कर दिया गया। इस बात की जानकारी मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग के संयुक्त सचिव सुमन कुमार के द्वारा पत्र जारी कर सभी डीएम को दे दिया गया। ऐसे में आज होने वाले Janta Darbar के स्थगित होने से लोगों को निराशा हाथ लगी है। जिन्हें Janta Darbar में आज आने का मौका मिला था वह नहीं आ पाए। हालांकि अब तक Janta Darbar के स्थगित होने की असली वजह सामने नहीं आ पाई है और न ही संयुक्त सचिव के द्वारा कुछ बताया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा महीने के पहले तीन सोमवार को Janta Darbar लगाया जाता है। सरकारी पैसों को दूसरे काम में लगाने पर दर्ज होगा केस। बिहार के एक वरीय अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार वैसे लोग जो बिहार सरकार से रोजगार स्थापित करने के नाम पर लोन लेते हैं, लेकिन लोन में मिले उन पैसों का इस्तेमाल किसी अन्य काम में कर देते हैं, तो अब उनके खिलाफ केस दर्ज किया जाएगा। दरअसल पिछले काफी दिनों से इस तरह की शिकायतें सुनने को मिल रही थी कि लोग रोजगार करने के लिए पैसे लेकर उसका इस्तेमाल दूसरे कामों में कर देते हैं। इसी को देखते हुए सरकार की ओर से यह फैसला लिया गया है। बिहार उद्योग विभाग के प्रिंसिपल सेक्रेटरी संदीप पौंड्रिक के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी देते हुए लिखा गया है कि पिछले सप्ताह बेगूसराय, गया और दरभंगा जिलों में मुख्यालय जांच दल द्वारा जांच के दौरान बारह लाभार्थियों द्वारा दी गई राशि का दुरुपयोग पाया गया। इन लोगों पर राशि की वसूली और केस दर्ज करने की कार्रवाई की जा रही है। अन्य जिलों में जांच जारी है। सीएम नीतीश ने Haritalika Teej की दी हार्दिक बधाई। आज यानी कि अठारह सितंबर को Haritalika Teej मनाई जा रही है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपनी पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला रहकर माता पार्वती और भगवान शिव शंकर की उपासना करती हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Haritalika Teej हर वर्ष भादो मास की शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाई जाती है। वहीं आज Haritalika Teej के मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर सभी को Haritalika Teej की हार्दिक शुभकामनाएं दी गई। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि Haritalika Teej के अवसर पर सभी को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। आज के दिन सुहागिन स्त्रियां अपने पति की रक्षा के लिए उपवास करती हैं और उनके सुखद जीवन की कामना के लिए पूजा अर्चना करती हैं। इस अवसर पर राज्य एवं देशवासियों के जीवन में सुख, शांति एवं समृद्धि की कामना है। बिहार में आकाशीय बिजली से अब तक आठ लोगों की मौत। बिहार में अब तक ठनका गिरने से आठ लोगों की जान जा चुकी है। बता दें कि आठ लोग जो वज्रपात के कारण अपने जान गंवा चुके हैं, उनमें औरंगाबाद के छह, रोहतास के एक और बेतिया के एक निवासी शामिल हैं। मालूम हो कि घटना के बाद मृतकों के घरों में सन्नाटा छाया हुआ है। एक तरफ जहां औरंगाबाद में यह हादसा गो प्रखंड के बंदेया थाना क्षेत्र के बक्सर गांव के अलावा देव और कुटुंबा में हुआ, तो वहीं दूसरी ओर रोहतास के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के कंचनपुर गांव में बिजली गिरने से एक किसान की मौत हो गई, तो वहीं दूसरा घायल है, जिनका इलाज सासाराम सदर अस्पताल में चल रहा है। वहीं इसके अलावा बेतिया में नौतन प्रखंड क्षेत्र के शिवराजपुर के बंगला सरही में खेत में काम करने के दौरान पचपन वर्षीय शख्स की मौत हो गई। बिहार माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा की सेकंड provisional answer key जारी। वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बीपीएससी टीआरई माध्यमिक, उच्च माध्यमिक यानी कि कक्षा नौ, दस और ग्यारह, बारह के शिक्षक पदों के लिए आयोजित किए गए परीक्षा में भाग लिए थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा की द्वितीय provisional answer key जारी कर दी गई है। ऐसे में अभ्यर्थी एक बार और provisional answer key चेक कर सकते हैं। वहीं अगर इस दौरान परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों या उत्तर में कोई आपत्ति है तो अभ्यर्थी अठारह सितंबर यानी कि आज से बीस सितंबर तक आयोग की website B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। बता दें कि आपत्ति दर्ज कराने के लिए पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न के हिसाब से आवेदन शुल्क जमा करने होंगे। गांधी सेतु पर राज्यसभा सांसद का हुआ भारी एक्सीडेंट। बिहार की राजधानी पटना के गांधी सेतु पर बीती रात को राज्यसभा सांसद श्री सतीश चंद्र दुबे का एक्सीडेंट हो गया, जिसमें सांसद के ड्राइवर और बॉडीगार्ड को सर और शरीर के दूसरे भाग में सीरियस इंजरी आई है। ऐसे में फिलहाल उनका इलाज चल रहा है। वहीं सांसद सतीश चंद्र दुबे का भी शहर के निजी अस्पताल में इलाज चल रहा और अभी वो खतरे से बाहर है। पटना के एसएसपी राजीव मिश्रा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सांसद की गाड़ी कंटेनर से गायघाट के पास टकरा गई थी, जिससे कि सांसद की गाड़ी की खिड़की दरवाजे सब चकनाचूर हो गए। मिली जानकारी के अनुसार कंटेनर ने सांसद की गाड़ी में पीछे से धक्का मारा था, जिसकी वजह से यह हादसा हुआ। फिलहाल पुलिस के द्वारा इस मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। एयर एम्बुलेंस से दिल्ली भेजे गए बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी। बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी को एयरलिफ्ट कर दिल्ली भेजा गया है। बता दें कि आमिर सुबहानी को कुछ दिनों पहले ही पटना के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में ब्रेन स्ट्रोक आने के बाद एडमिट करवाया गया था। दरअसल पिछले दिनों आमिर सुबहानी को सिर में चोट लगी थी और माइनर इंजरी की शिकायत मिली थी, जिसके बाद उनका इलाज करवाने के लिए उन्हें पटना के पारस हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया था। वहीं अब इन्हें बेहतर इलाज के लिए एयर एम्बुलेंस के जरिए पटना से दिल्ली भेजा गया है, जहां उनको जल्द ही बेहतर इलाज करके वापस पटना भेज दिया जाएगा। मालूम हो कि पटना के पारस हॉस्पिटल में इलाज के दौरान आमिर सुबहानी की स्वास्थ्य स्थिति समान बताई जा रही थी। दो जवानों के बीच धक्का मुक्की वीडियो वायरल। इन दिनों सोशल मीडिया पर बिहार पुलिस का एक वीडियो वायरल हो रहा है, जो कि नालंदा के रहुई थाना क्षेत्र के सोहसराय रेलवे हॉल्ट के पास का है, जिसमें एक सौ बारह की गाड़ी संख्या पर तैनात दो सिपाहियों के बीच आपस में ही भिड़ंत हो गई। बता दें कि इस वीडियो में दोनों सिपाही एक दूसरे के साथ मारपीट और धक्का मुक्की करते नजर आ रहे हैं। इस दौरान उन्हें देखने वालों की सड़क पर भीड़ लग गई और राहगीरों के हस्तक्षेप के बाद दोनों सिपाही के बीच मामला शांत हुआ हालांकि इस वीडियो की सत्यता को लेकर Bihari news की ओर से पुष्टि नहीं की जाती है। वहीं वायरल हो रहे इस वीडियो पर नालंदा के एसपी अशोक मिश्रा के द्वारा संज्ञान लेते हुए दोनों सिपाही को लाइन हाजिर कर दिया है। पीएम मोदी से Darbhanga AIIMS पर हुए तीखे सवाल। बीते दिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन था। ऐसे में वो अपने जन्मदिन के मौके पर दिल्ली मेट्रो में सफर कर रहे थे। इस दौरान मेट्रो में बैठे लोगों ने पीएम मोदी से बातचीत भी की। ऐसे में मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार एक रिटायर्ड शिक्षक राम बहादुर शाह, जो दरभंगा के रहने वाले हैं, उन्होंने भी पीएम मोदी से बातचीत की। दरअसल मेट्रो में सफर करने के दौरान पीएम मोदी के सुरक्षाकर्मी रिटायर्ड शिक्षक के पास पहुंचे और उनसे कहा कि पीएम मोदी आपसे बात करना चाहते हैं, जिसे सुनकर राम बहादुर शाह बेहद हैरान रह गए और साथ ही खुश भी हो गए। उन्हें लगा कि पीएम मोदी उनसे फोन पर बात करना चाहते हैं, लेकिन जब उन्हें मालूम चला कि पीएम मोदी भी उसी मेट्रो में सफर कर रहे हैं और सामने से बात करना चाहते हैं तो शिक्षक दंग रह गए। बता दें कि इस दौरान शिक्षक ने पीएम मोदी से बातचीत करते हुए उन्होंने Darbhanga AIIMS के निर्माण में फंसे पेच को लेकर बातचीत की। उन्होंने कहा कि आपने जो एम्स दरभंगा दिया है उससे उत्तर बिहार समेत नेपाल और सिक्किम के लोगों को भी लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री जी, आप इसके निर्माण में थोड़ा जल्द पहल कीजिए। जल्द चुनाव पर बोले सीएम नीतीश। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए जल्द चुनाव को लेकर एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि विधानसभा और लोकसभा चुनाव जितना जल्द होगा उतना अच्छा होगा। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव कराना केंद्र के अधिकार में है, लेकिन हम चुनाव के लिए हर वक्त तैयार हैं। वहीं सीएम नीतीश के साथ मौजूद उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा कहा गया कि इंडिया गठबंधन पूरी तरह से एकजुट है और इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये सभी बातें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा तब कही गई जब आज सुबह वह सर शिवसागर राम गुलाम के जन्मदिवस पर राजकीय समारोह में शामिल होने और प्रतिमा पर माल्यार्पण करने पहुंचे थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को सम्राट चौधरी ने दी चुनौती। एक तरफ जहां आज सीएम नीतीश के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए कहा गया कि वह चुनाव के लिए पूरी तरह तैयार है, वहीं अब उनके इस बयान पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा सीएम नीतीश को चुनौती देते हुए कहा गया है कि अगर वह वाकई में चुनाव के लिए तैयार है तो वो 24 घंटे के अंदर बिहार के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दे और चुनाव कराने का ऐलान करे। उन्हें बिहार भाजपा अगले दिन से ही चुनाव के लिए पूरी तैयार मिलेगी। उन्होंने कहा कि जनता ने सीएम नीतीश को यह अधिकार दिया है कि वह बिहार विधानसभा को भंग कर सकते हैं। ऐसे में अगर वह चुनाव के लिए तैयार है तो 24 घंटे के अंदर बिहार विधानसभा को भंग करके दिखाएं और चुनाव की घोषणा करें। मोहम्मद सिराज पर ट्वीट कर फंसे बिहार के शिक्षा मंत्री। इन दिनों बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर अपने द्वारा दिए गए विवादित बयान को लेकर आए दिन चर्चा में बने रहते हैं। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक्सपर्ट क्रिकेटर मोहम्मद सिराज के एशिया कप में शानदार प्रदर्शन को लेकर खूब तारीफ की है, जिसके बाद अब उन्हें यूजर के द्वारा ट्रोल करना शुरू कर दिया गया है। दरअसल शिक्षा मंत्री के द्वारा एक्स पर मोहम्मद सिराज को टैग करते हुए अंग्रेजी में ट्वीट कर लिखा गया है कि आपने शानदार प्रदर्शन किया और आगे बढ़े। हमारी और पूरे देश की ओर से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। वहीं इस पर यूजर के द्वारा शिक्षा मंत्री को ट्रोल करते हुए लिखा गया है कि अच्छा आपको अंग्रेजी भी आती है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। मुझे तो लगा था कि आप केवल रामचरितमानस को गाली देने और बुरा भला कहने के लिए प्रोफेसर हैं। वहीं दूसरे यूजर के द्वारा कहा गया कि अब आप सही ट्वीट किए हैं। हम बिहार के छात्रों के लिए दुर्भाग्य की बात है कि आपको शिक्षा मंत्री कहना पड़ता है, जिसका कोई शिक्षा पर कोई बयान नहीं आता है और आएगा भी कैसे। पाठक जी के डर से तो 28 दिन ऑफिस ही नहीं आए। बाबा बागेश्वर को लेकर गिरिराज सिंह का बिहार सरकार पर तंज। बिहार के गया में बाबा बागेश्वर के नाम से प्रचलित पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को दिव्य दरबार लगाने की इजाजत नहीं दी गई है। ऐसे में अब इस पर राजनीतिक गलियारों में बयानबाजी तेज हो गई है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा इस मुद्दे पर बिहार सरकार की नीयत पर सवाल खड़े किए गए हैं। उन्होंने कहा कि बिहार सरकार बाबा बागेश्वर से डर गई है। उनके कार्यक्रम को इजाजत इसलिए नहीं दी गई क्योंकि सरकार उनकी लोकप्रियता से घबरा गई है। नौबतपुर में जो उनके कार्यक्रम में भीड़ उभरी थी, उससे सरकार में मन में डर आ गया है। उन्होंने कहा कि बिहार सरकार अति पिछड़ा विरोधी है, हिंदू विरोधी है। नीतीश कुमार सब जाति पाति में बांटकर शासन करना चाहते हैं। अक्षर पटेल और श्रेयस अय्यर की फिटनेस पर रोहित शर्मा ने दिया बड़ा अपडेट। बीते दिन भारत और श्रीलंका के बीच हुए एशिया कप फाइनल 2023 में भारतीय टीम की ओर से श्रीलंका के खिलाफ 10 विकेट से जीत दर्ज की गई। वहीं जीत दर्ज करने के बाद भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा के द्वारा आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में अक्षर पटेल और श्रेयस अय्यर की इंजरी को लेकर बड़ा अपडेट दिया गया है। उन्होंने कहा कि मुझे अक्षर की इंजरी को देखते हुए लगता है कि वह एक हफ्ते या दस दिन में रिकवर हो जाएंगे। मुझे नहीं पता, आपको देखना होगा कि उनकी इंजरी कितनी टाइम लेती है। कुछ खिलाड़ी काफी जल्दी रिकवर हो जाते हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि उनके साथ भी ऐसा ही हो। मैं इस चीज को लेकर आश्वस्त नहीं हूं कि वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले दो वनडे मैच खेल पाएंगे या नहीं। वहीं श्रेयस अय्यर की फिटनेस को लेकर उन्होंने कहा कि श्रेयस फाइनल मैच के साथ उपलब्ध नहीं थे क्योंकि उनके लिए कुछ पैरामीटर तैयार किए गए थे जिनको उन्हें पूरा करना था। मुझे लगता है कि यह ज्यादातर चीजों को वो करने में सफल भी रहे हैं। मैं अभी यह कह सकता हूं कि वह निन्यानवे प्रतिशत फिट हैं। वह काफी फिट दिख रहे हैं और उन्होंने कई घंटे बैटिंग और फील्डिंग की। मुझे नहीं लगता है कि उनकी फिटनेस कोई चिंता की बात है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, रंजीत मिश्रा, अमित कुमार, उमेश ऋषिदेव, खुशी शर्मा, भान प्रकाश मौर्य, राजकुमार प्रसाद, राजकिशोर महतो, पी के पासवान, बाबूलाल मरांडी, धनंजय कुमार, अंशु प्रिया, कुश कुमार यादव, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, समय से पहले लोकसभा चुनाव होने पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।